कभी शराब नहीं पी, कभी सिग्रेट नहीं पी, लेकिन फिर भी कैंसर हो गया। ऐसा कैसे हो सकता है? कैंसर को बहतर समझने के लिए हमें इंसानों की बॉड़ी के अंदर मौजूद सेल्स को समझना होगा। हर दिन 330 बिलियन सेल्स हमारी बॉड़ी के अंदर मरते हैं और नए जन्म लेते हैं। जब युवराज सिंग को कैंसर हुआ, संजेदत को कैंसर हुआ, तो कीमो थेरेपी कराते वक्त भी वो एक्सरसाइस कर रहे थी। इस लेवल का डेडिकेशन होना जरूरी है कैंसर से लड़ने के लिए। दुनिया भर में करीब 42% कैंसर के केसिस प्रिवेंटेबल हैं। और ये वो पाथ चीजे हैं जो आपको करनी है अगर आपको कैंसर से बचना है तो। नमास्कार दोस्तों, कैंसर एक ऐसी बीमारी है जिसका डर लोगों को शायद से सबसे ज्यादा सताता है। कुईन फिल्म में एक बड़ा जाना माना डायलोग था जहाँ पर लीड कैरेक्टर रानी कहती है। गुपता अंकल को ना कैंसर हो गया। उन्होंने कभी शराब नहीं पी, सिगरेट नहीं पी, पिभी कैंसर हो गया। इससे अच्छा तो पी ही लेते। ओविसली एक कॉमेडी सीन था लेकिन बहुत से लोगों के दिमाग में यही बात एक्चुली में होती है। कई लोग किसी ऐसे इंसान को जरूर जानते हैं जिसने अपनी पूरी जिंदगी में ना कभी शराब पी, ना कभी स्मोक किया, लेकिन फिर भी उसे कैंसर हो गया। ऐसा कैसे हो सकता है। दूसरी तरफ ऐसे भी कई इंसान है जिन्होंने जिन्दगी भर स्मोक किया, शराब पी लेकिन फिर भी उन्हें कैंसर नहीं हुआ सच बात यह है दोस्तों कि कैंसर अपने आप में एक बड़ा कॉंपलेक्स टॉपिक है इस बात में कोई डाउट नहीं कि अलकोहल पीने से साथ अलग-अलग टाइप के कैंसर के रिस्क बढ़ते हैं जैसे कि लिवर कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर, इसोफेगस कैंसर और स्मोकिंग से लंग कैंसर, माउथ कैंसर, थ्रोट कैंसर और पैंक्रियाटिक कैंसर जैसे 16 अलग-अलग cancer types का risk बढ़ता है लेकिन cancer सिरफ 16 प्रकार के नहीं होते हैं बलकि 200 से ज्यादा अलग-अलग type के cancer होते हैं depending upon ये हमारे शरीर में कहां से start होता है तो alcohol और smoking definitely दो बड़े कारण है cancer के पीछे लेकिन इसके इलावा भी cancer के बहुत से कारण है क्या है ये कारण जिने हटाकर आप अपने cancer होने का risk कम कर सकते हो exactly ये बिमारी कैसे काम करती है और क्यूं इंसानों के लिए इतनी हानिकारक होती है आज के इस वीडियो में आईए cancer को गहराई से समझते है एक छोटा सा बच्चा जिसका नाम चिराग है उसके पेरेंट्स ने उसका रूटीन चेक अप करवाया तो पदा चला कि हीमोग्लोबिन लेवल बहुत कम था एक टेस्स से पदा चला कि चिराग को थालेसेमिया मेजर नाम का एक ब्लड डिसॉर्डर है इसकी वज़े से बॉडी सही से हीमोग्लोबिन और हेल्दी ब्लड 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 बुलाया जाता है कोई हरानी की बात नहीं है कि इंडिया को थालेसेमिया कैपिटल ऑफ दे वर्ल बुलाया जाता है ये एक इनहरेटिड बिमारी है यानि कि आपके परिवार में अगर किसी को है तब ही आपको ये होगी लेकिन थालेसेमिया से कैंसर का रिस्क बढ़ सकता है 2015 में ताइवान में एक स्टडी करी गई थी जिसने बताया कि जेनरल पॉपिलेशन के मुकाबले थालेसेमिया के पेशेंट्स में 52% ज्यादा कैंसर होता है हर तीन हफते में जब चिराग को ट्रांस्फूजन के लिए हस्पताल ले जाया जाता है तो वो अपने पेरेंट से पूछता है कि मेरे दोस्त तो हॉस्पिटल नहीं जाते है मुझे ही क्यों ले जाया जा रहा है लेकिन जब चिराग साथ आठ साल का हुआ तो कुछ-कुछ उसे समझ आने लगा कि उसके साथ ही कोई इशू है जिसकी वज़े से उसे हर तीन हफ़ते में हॉस्पिटल जाना पड़ता है एक दवाई के साथ चिराग उस ट्रांस्फूजन प्रोसीजर के साथ एडजस्ट करने लगा जब आईवी की लाइन उसे चुबती तो वो रोता भी नहीं था लेकिन दर्द पेरेंट्स को होता था फिर एक दिन एक डॉक्टर ने उन्हें एक DKMS के बारे में बताया जो stem cell registry है अब कैंसर को समझने के लिए दोस्तो stem cells को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि stem cells और cancer का एक बहुत बड़ा link है क्या होते हैं ये stem cells आप इनके नाम से थोड़ा अंदाजा लगा सकते हो stem cells ऐसे cells जिनसे दूसरे cells बनते हैं ये खुद को अलग-अलग प्रकार के cells में बदल सकते हैं इसके साथ-साथ stem cells खुद को replicate भी कर सकते हैं यही वो cells हैं जिनसे blood cells बनते हैं skin cells बनते हैं, muscle cells बनते हैं बच्चे बनने से पहले तो blastocyst के अंदर जो stem cells पाए जाते हैं उन्हें embryonic stem cells कहा जाता है और ये ऐसे cells होते हैं जो body के किसी भी cell का रूप ले सकते हैं लेकिन unfortunately जब इनसान बड़े होते हैं adult humans में कोई भी ऐसे stem cells नहीं होते हैं इसी भी तरह के cell में बदल सकते adults में stem cells जिन्हें somatic stem cells भी कहा जाता है वो शरीर के जिस tissue या organ में होते हैं उसी के हिसाब से वो differentiate कर पाते हैं जैसे कि हमारे brain में जो stem cells हैं वो सिर्फ brain cells में ही convert हो पाते हैं हमारी skin वाले जो stem cells हैं वो सिर्फ skin cells ही बन पाते हैं और हमारे खून में जो blood stem cells हैं वो अलग-अलग तरह के blood cells में ही convert हो पाते हैं overall देखा जाए दोस्तों तो हमारी body में करीब 400 अलग-अलग type के cells होते हैं जैसे कि red blood cells, white blood cells, nerve cells, fat cells, skin cells September 2023 में की गई इस research को देखिए इसके अनुसार सभी cells का जो total number है हमारी body में वो trillions में, एक छोटे बच्चे में 17 trillion cells होते हैं एक average adult female में 28 trillion और एक average adult male में 36 trillion यानि की 36,00,000,000,000 करोड cells होते हैं हर रोज हमारी body में billions of cells मरते रहते हैं और billions of cells नए भी बनते रहते हैं specifically कहा जाए तो 330 billion cells यानि की हमारे शरीर में total number of cells के करीबन 1% हर रोज replace होते हैं philosophically एक कहावत है जो यहाँ पर कही जाती है कि आप आज सुभ़ः जो इनसान थे अभी शाम को आप वो इनसान नहीं हो आप पल-पल बदलते रहते हो एक नदी की तरह यह बात हमारी body के context में literally भी सच है और यह पल-पल बदलना, cells का दिन प्रती दिन regenerate होना यह काम stem cells के द्वारा किया जाता है अलग-अलग tissues में जो regeneration होता है उस tissue के stem cells के द्वारा किया जाता है लेकिन इस सब में एक organ हमारी body का बहुत ही अनोखा है हमारी liver हमारी liver एक बहुत ही unique organ है क्योंकि वहाँ पर fully developed, fully specialized liver cells भी divide होते है और अपनी संख्या को rapidly बढ़ा सकते है यानि कि हमारी body में liver एकलोता organ है जो छिपकली ही पूँच की तरह काम करता है छिपकली ही पूँच अगर काट दो तो वो दुबारा से grow हो जाती है ऐसे ही हमारी liver का अगर 90% हिस्सा भी आप काट के फेक दो तो दुबारा से grow हो जाएगी हमारी liver लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि liver खराब नहीं हो सकती अगर आप कहोगे कि beer तो शराब है ही नहीं wine सेहत के लिए अच्छी होती है या फिर आप उन लोगों में से हो जो कहते हो कि मैं तो एक ही बारी में इतने शॉर्ट गट का जाता हूँ एल्कोहॉल पीने से liver पर सबसे ज्यादा बुरा असर पड़ता है और liver cancer का risk भी बहुत बढ़ जाता है लेकिन सिर्फ एल्कोहॉल ही नहीं की topic पर वापस आएं तो एक बात clear करनी जरूरी है कि जो हमारी body में अलग-अलग type के body cells है उनका खुद को renew करने का regenerate करने का जो rate है वो भी अलग-अलग होता है जैसे कि मई 2008 की इस major study ने बताया कि हर साल body के 10% fat cells replace होते हैं इसका मतलब body के अंदर सारे fat cells को replace करने में करीब 10 साल का समय लगता है एक बड़ा interesting side topic है याँ पर कि क्या हमारे brain cells भी regenerate कर सकते हैं इस पर काफी समय से scientific debate रही है माना जाता है कि हमारे दिमाग में ज्यादा तर neurons हमारे birth के समय तक ही बन जाते हैं करीब 100 billion neurons लेकिन recent research ने indicate किया है कि एक limited neurogenesis यानि कि brain cells का regenerate होना दिमाग के केवल दो हिस्सों में देखा गया है एक है hippocampus जो हमारी memories, learning और emotions में involved होता है और दूसरा olfactory bulb जो smell करने के लिए responsible है दिमाग के दूसरे neurons regenerate नहीं करते और जिन्दगी भर वैसे ही बने रहते है और brain के इलावा spinal cord, heart और joints में भी बहुत कम regenerative capacity देखी गई है इसलिए अगर इन जगाओं में आपको कोई बिमारी होती है या चोट लगती है तो वो बहुत बहुत हानिकारक होती है लेकिन इसके opposite कई ऐसे body cells हैं जो बहुत fast regeneration करते हैं जिनने पूरा complete overhaul करने में बहुत कम समय लगता है जैसे कि हमारे skin cells हर रोज हमारी body 500 million skin cells shed करती है इसका मतलब पता है क्या है? कि हर 4 हफते में हमारी पूरी skin regenerate हो जाती है और 4 हफते भी fastest regeneration time नहीं है हमारी intestine के अंदर की lining है वो केवल 5 से 7 दिन में पूरी तरह regenerate हो सकती है नए red blood cells एक second में 2-3 million produce हो सकते हैं इनका average life span सिरफ 120 दिन का होता है stem cells में भी खुद को replicate करने का और इसी तरीके से self renewal का potential होता है लगा सोच के देखो यह कितनी amazing बात है कि हमारा शरीर कैसे हमें constantly नया करने की कोशिश करते रहता है constantly नये cells regenerate करते रहता है यही कारण है कि अगर आप कहीं गिर जाते हैं खरोंच लग जाती है तो कोई बड़ी चीज नहीं क्योंकि आपके skin cells regenerate हो जाते हैं अगर आप blood donate करते हैं अपना तो blood volume यानि की plasma केवल 24 घंटे में restore हो जाता है जितने ही red blood cells आपने किसी और को दिये 4-6 हफते में वो वापस आ जाते हैं यह पूरा मामला है replenishment का, repair का और regeneration का लेकिन अगर ऐसा हो कि किसी cell में gene damage हो जाए तो क्या होगा अगर आपको याद हो evolution वाले वीडियो में मैंने समझाया था कि DNA genes और gene mutations क्या होती है gene को एक तरह से program की तरह समच सकते हो जिन में detailed set of instructions होती है cell के लिए अगर cells की genes में कुछ बदलाव आ जाता है या कोई error आ जाता है तो इसे mutation कहा जाता है और इसकी वज़ेज से cell growth disturb हो सकती है ऐसी situation के लिए हमारी body के पास कुछ options available होते है कुछ mechanisms हमारी body के अंदर जो gene damage के खिलाव fight करते है जैसे कि P53 tumor suppressor gene ये एक security guard की तरह है ये वाली gene जो protein produce करती है वो damaged gene को repair करने का का काम कर सकता है इसी तरीके से एक gene होती है जो filter की तरह काम करती है अगर कोई cell बहुत पुराना या damaged हो जाए तो gene उसे मरने की instruction दे देती है इस process को programmed cell death या apoptosis कहा जाता है cell से वहाँ पर literally कहा जा रहा है कि भाई तुम्हारा काम खतम होगे अब गायव हो जाओ यहां से दूसरी कुछ और genes है जो mechanic की तरह काम करती है damaged genes को repair करने का काम करती है तो मोटे मोटे तोर पर देखा जाए अगर हमारे cells में कोई damage पहुँच रहा है तो हमारी body के पास security guard genes है filter genes है, mechanic genes है इन सब के द्वारा हमारे damaged cells को बढ़ने से रोका जा सकता है repair किया जा सकता है या उन्हें body से हटाया भी जा सकता है लेकिन सोचने वाली बात ये है कि तब क्या होगा अगर ये वाली genes ही अपने आप में damage हो जाए तो ये security guard filter और mechanic ही damage हो जाए फिर कौन इनके काम समहा लेगा unfortunately कोई नहीं और ऐसी ही situation को cancer कहा जाता है mutation की वज़े से अगर किसी cell की gene damage हो जाए और वो uncontrolled तरीके से grow करने लगे फैलने लगे तो ऐसे cell को cancer cell बुलाया जाता है cancer cells इतने out of control हो जाते हैं कि वो normal healthy cells के रास्ते में भी roda अटका देते है इन cancer cells में अक्सर ये भी काबिलियत होती है कि ये दूसरे tissues को infiltrate कर सके यही कारण है कि cancer body के किसी एक हिस्से से शुरू होता है लेकिन धीरे धीरे अगर उसे रोका न गया तो body के और parts में भी फैलने लग जाता है जब एक body parts से आया cancer cell body के दूसरे parts में फैलने लगता है इसकी बाद वीडियो के end में करेंगा अभी बात करते हैं treatment की cancer की सबसे famous treatment होती है chemotherapy इन cancer cells को खतम किया जाना किसी powerful chemical की मदद से इसी process को chemotherapy कहा जाता है इस process की सबसे बड़ी problem ये है कि ये powerful chemicals cancer cells को तो मार देते हैं साथ ही साथ कुछ अच्छे healthy cells को भी खतम कर देते हैं chemotherapy की chemicals उन cells को target करते हैं जो division के process के बीच में होते हैं तो जो भी fast regenerating healthy cells हैं body के cancer cells के साथ-साथ उन पर भी हमला होता है यही कारण कि जो लोग chemotherapy करा रहे होते हैं वो लोग अकसर गंजे हो जाते हैं क्योंकि हमारे hair follicle cells बड़े ही fast regrowing cells हैं साथ ही साथ मैंने क्या कहा था हमारी intestine के अंदर जो cells हैं वो भी बड़ी जल्दी रीग्रो करते हैं इसलिए chemotherapy के दवरान digestive problems होती हैं vomiting आती है, diarrhea आता है इसके इलावा हमारे bone marrow cells भी destroy हो जाते हैं bone marrow हमारी हडियों के अंदर पाया जाने वाला soft spongy tissue होता है एक होता है yellow bone marrow जहां ऐसे stem cells होते हैं जो fat, cartilage या bone cells बन जाते हैं दूसरा होता है red bone marrow जहां blood stem cells होते हैं जो red blood cells, white blood cells या platylates बन जाते हैं तो क्योंकि मैंने कहा था हमारे blood cells भी बड़े fast regrowing cells हैं तो chemotherapy के वज़े से ये भी damage हो जाते हैं red blood cells की कमी की वज़े से anemia हो सकता है hemoglobin level अक्सर नीचे गिर जाता है platylates जो होते हैं वो blood clotting में मदद करते हैं जब हमें चोट लगती है, कहीं पे wound आता है तो बाकी और बिमारियों के होने के chance भी बढ़ जाते हैं इसलिए doctor suggest करते हैं chemotherapy के दोरान balanced nutritious diet होनी चाहिए अच्छी नीद पूरी करनी चाहिए आपको stress से दूर रहना चाहिए regular hand washing करनी चाहिए mask पहनना है food hygiene की मदद से bacterial और viral infection से बचा जाए regular exercise करनी बहुत जरूरी हो जाती है bollywood actor Sanjay Dutt का जब cancer treatment हुआ था तो उनकी oncologist डॉक्टर सेवंती लिमाई ने बताया कि कीमotherapy वाले दिन पर भी वो ट्रेड मिल पर दिखते थे एक घंटा exercise करते थे शाद यही कारेंट की आज वो इतने अच्छे से recover कर पाएं अब मान लीजिए कीमotherapy से cancer cells तो खतम हो गए लेकिन सवाल आता है कि अब जो healthy blood cells destroy हुए है उन्हें कैसे restore किया जाएं इसके लिए किया जाता है stem cell transplant जिसे bone marrow transplant भी कहा जाता है यह blood cancer और blood disorder patients के लिए एक treatment का option होता है कुछ cases में इनसान के खुद के कुछ healthy stem cells ही उसको दिये जा सकते है ऐसे case में इसे कहा जाता है autologous stem cell transplant patient की एक बहाँ से खून जाता है एक aphoresis machine में stem cells को यहाँ पर अलग किया जाता है और बचा हुआ खून दूसरी बहाँ से वापस दिया जाता है chemotherapy से cancer cells को खतम किया जाता है और इसके बाद उन stem cells को वापस दिया जाता है कई cases में दूसरे donor की ज़रूत पड़ती है क्योंकि patient की खुद की body में bone marrow की परियाप्त मात्रा ही नहीं होती healthy blood cells मिल ही नहीं पाते होते हैं ऐसे case में इसे कहा जाता है allogenic stem cell transplant जिस तरह blood लेने के लिए donor के साथ आपका blood group मैच करना जरूरी है इसी तरह stem cells लेने के लिए मैच करना जरूरी है आपका HLA typing इसका full form होता है human leukocyte antigen typing ज्यादा details में जाए बेना ये जान लीजिए कि HLA immune system का एक important हिस्सा होता है आपके भाई या बहन के साथ आपका HLA typing perfectly match करे इसकी probability 25% होती है आपके parents के साथ ये कभी match नहीं कर सकता क्योंकि एक हिस्सा आपके एक side के parents से आता है दूसरा हिस्सा दूसरी side के parents तो अगर भाई बहन के साथ कोई match ना निकले तो किसी unrelated इनसान से आपको HLA type match कराना होता है और ये perfect match होने का chance बहुत बहुत कम हो जाता है एक लाख में से एक दुनिया में हर एक लाख लोगों में से एक ही इनसान ऐसा मिलेगा जिसके साथ आपका HLA type match कर रहा हो कैसे धूंडे जाए matching donors ऐसे case में यहाँ रोल आता है दोस्तो stem cell registry DKMS का ये एक global non-profit organization है जिसकी tagline है हम blood cancer को खतम करते हैं ये अपना एक worldwide database बना कर रखते हैं इस database में से ही चिराग के लिए एक donor मिल गए वही चिराग जिनकी कहानी मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताई थी ये donor थे Roman Simmonsky जो natively Russia से हैं लेकिन 2005 से Germany में settled है Roman एक precision mechanic हैं लेकिन kickboxing करना पसंद करते हैं एक बार उनकी kickboxing team ने blood donate किया Roman भी school के time से blood donate करते रहे हैं इसलिए उन्होंने भी किया उनसे पूछा गया कि आप एक swab sample देना चाहेंगे मूँ के अंदर डाल कर गाल के पास से swap sample लिया जाता है तो उन्होंने का हाँ क्यू ने काहा हाँ क्यू ने कारने के करीब एक साल बाद रूमन को DKMS ने कॉन्होंने काहा कि आपकी HLA-Typing किसी के साथ मैच हो गई है आप STEM CELL डोने कर सकते हो उपने रूमन केहते हैं कि उनके लिए जरूरी नहीं था कि वो किसे डोनेट करने जा रहे हैं बल्कि बस ये जरूरी था कि उनके डोनेट करने से किसी की जान बचेगी उन्होंने हा कहा और अपने STEM CELLS डोनेट कर दिये चिराग को स्टेम सेल्स दोस्तों हमारे बोन मैरों के इलावा हमारे पेरिफिरल ब्लड में भी पाए जाते हैं यानि कि वो खून जो हमारे हार्ट, आर्टरीज, वेंस और कैपिलरीज में दोड़ता है STEM CELL Donation सुनने में अपने आप में बहुत ही भारी भरकम शब्द लगता है लेकिन ये एक्चुली में सिरफ 3-4 घंटे का बड़ा सिंपल प्रोसीजर होता है STEM CELLS डोनेट करने के लिए आपको बस आपके नजदी की केंदर में जाना है और आगे की जो बाकी की प्रक्रिया होती है वो blood platelet donation की तरह एकदम सिंपल होती है बस एक फर्क है जब आपका खून आपके हाथ से निकाला जाता है तो उस खून को पहले एक machine में भेजा जाता है जहां पर stem cells को अलग किया जाता है और फिर वही खून शरीर में आपके वापस भेज दिया जाता है तो कुछी टाइम बाद body आराम से stem cells को regenerate कर भी लेती है कुछी इसी तरह रोमन ने stem cell donation के जरीए चिराग की जान बचाई चिराग पूरी तरीके से healthy हो सका चिराग ने ठीक होने के बाद रोमन को एक लेटर लिखा जिसे पढ़कर रोमन और उनकी वाइफ की आँखों में आसु आगे चिराग ने उन्हें अपना भाई अपना हीरो कहा था चिट्थी में रोमन ने कहा कि उनका खुद का एक छोटा बाई है जो actually में चिराग की ही उमर का है इस साल माई में दोनों का पहली बार face to face मिलना भी होगा ठीकिसी तरीके से आप भी किसी की जान बचा सकते हैं दोस्तों आप भी किसी के लिए एक देवदूद बन सकते हैं वीडियो देखने वाले सभी वीवर्स अगर रजिस्टर करें तो हम बलड कैंसर को एक कड़ी टकर दे सकते हैं मैं उमीद करूँगा आप मेंसे किसी को भी बलड कैंसर या बलड डिसॉडर नहीं है और ना ही कभी हो लेकिन फिर भी आप अपना HLA टाइपिंग पता कर सकते हैं और इसे पता करके रखेंगे तो अच्छी बात है दिस्क्रिप्शन और पिंड कॉमेंट में जो लिंक है उस पर क्लिक करना है और एक ओनलाइन फॉर्म आएगा उस फॉर्म में आपको बेसिक डीटेल्स भरनी होंगी जैसे कि आपका नाम, आपकी उमर, आपका एड्रेस रजिस्टर करने के कुछी दिनों बाद आपके घर में एक बिल्कुल फ्री एक स्वैब किट आ जाएगी इस स्वैब किट में आपको मिलेंगे तीन क्लीन स्टैरिलाइսजड बॉकल स्वैब्स बॉकल स्वैब एंवयलप, कंसेंट फॉर्म और एक इंस्रॉक्शनस शीट इस instruction sheet में दी गई instructions को follow करके आपको अपना swab sample लेना है, आपको basically अपने cheek में डालना होगा, इस sample को sign किये गए consent form के साथ उसी kit में दीए गए envelope में बंद कीजिए और इस envelope को screen पर दिखाये गए तरीकों से reverse pickup request कीजिए, फिर आपके sample का इस्तिमाल करके आपका HLA type पता किया जाए में सफलता पूर्वक register हो गए हैं, अगर आप अपना HLA type जानना चाहते हैं, तो donor at the rate dkms-bmst.org पर email कर सकते हैं, इसके बाद आपका HLA type किसी blood cancer के मरीज से match होने पर, आपको stem cell donation के लिए एक call आएगा, इसकी संभावना बहुत दुरलब है, call आने में एक हफते से लेकर एक आप पर निर्भर है कि आप donation के लिए comfortable हो या नहीं हो, ये एक voluntary process है, उस moment में आप decide कर सकते हो कि आपको अपने stem cells donate करने है या नहीं करने है, लेकिन पूरा process completely free है, आपको कोई खर्चा उठाने की जरूत ने, इसका खर्चा DKMS NGO उठा रहा है, अब आते हैं gene damage के कारणों पर, आखिर क्या कारण है कि कुछ cells में इस तरीके का gene damage हो जाता है, तीन में इन कारण बताय जाते हैं, सबसे पहला है inherited mutation, कि आप mutated gene के साथ ही पैदा हुए हो, ऐसा usually तब होता है जब आपने अपने parents से इस damaged gene को inherit किया हो, कुछ cases में तब भी हो सकता है, जब आप embryo थे और inherited gene develop हो गया, दुनिया में total cancer cases में से लगभग 5-10% cancer cases inherited mutated genes की वज़े से होते हैं, यानि कि बचपन से ही ये genes आपके अंदर होती हैं, दूसरा कारण है age, आपकी उमर के साथ-साथ genes wear out होने लग जाती हैं, इसलिए ज्यादा उमर के लोगों में ज्यादा cancer के cases देखने को मिलत उमर के हिजाब से एक लाग लोगों में से कितने लोगों को cancer होगा, ये incidence भी आप इस graph में देख सकते हैं, कि कैसे curve ऊपर जा रहा है, और maximum incidence 85-89 years वाले interval में देखने को मिलता है, यानि 80-90 साल की उमर में सबसे ज्यादा chance होता है cancer होने का, ऐसा इसलिए है क्योंकि gene damage समय के सा साथ-साथ build-up होता रहा है, या तो आपकी young age में ही death हो गई dengue या malaria की वजए से, या फिर आप इतनी लंबी उमर जीए कि आप ए cancer patient बन गए है, इसलिए cancer की बिमारी developed देशों में ज्यादा देखने को मिलती है developing की comparison में, क्योंकि developed देशों में बाकी और बिमारिया कम होती है, लोग ज्यादा लंबी उमर जीते हैं और लोग अकर ज्यादा लंबी उमर जी रहे हैं, तो gene damage का risk उतना ही ज्यादा बढ़ता चला जाता है, तो अफसोस की बात यह है कि जो दोनों कारण में आपको अभी तक बताए, इन दोनों कारण में आप कुछ कर नहीं सकते हैं, जो genes inherit आपको होने वाले हैं, वो हो चुके हैं inherit, अब आप कुछ बदल नहीं सकते हैं, और जो उमर आपकी बढ़ रही है, वो बढ़ते ही रहेगी, उसे आप रोक नहीं सकते हैं, लेकिन जो तीसरा कारण है, इसको लेकर हम बहुत कुछ कर सकते हैं, यह है lifestyle causes, American Cancer Society के द्वारा की हैं, वो सिर्फ smoking की वज़े से होते हैं, 5.6% alcohol की वज़े से होते हैं, तो यह बात तो बड़ी clear है, कि सबसे पहले alcohol और smoking बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, दूसरा, अगर आप overweight हैं या obese हैं, तो अपने weight को सही zone में लाइए, क्योंकि यह देखिए, 7.8% cancer के cases होते हैं, obesity की वज़े से, अपना वज़न कैसे कम करना है, इसको लेकर अगर आप detailed scientific guide चाहते हैं, तो मैंने ये video बनाया है, बहुत ही detailed, step by step जिसमें बताया है, कि exactly यह कैसे किया जा सकता है, तीसरा, UV radiation, करीब 4.7% cases UV radiation की वज़े से होते हैं, सूरज की harmful ultraviolet rays, दोपहर के समय अपनी weather app में देखा करो कि UV index कितना है, अगर UV index 5 से उपर है, तो ultraviolet rays बहुत damaging हो सकती है आपके skin के लिए, वही ultraviolet rays आपके skin को penetrate करके आपके DNA को damage करती है, genes damage करती है, जिसकी वज़े से skin cancer होता है, बार-बार sun की वज़े से tan होना या sunburn होना, इसी का ही एक indication है, और ये बड़ी खतरनाक च निकलो धूप में, ये वो समय है जब UV index सबसे ज्यादा होता है, especially summers के समय में, winters में इतना ज्यादा नहीं होता, तो सुभह या शाम में ही धूप के मजे लिया करो, और दूसरा ये कि अगर आपको actually में इस time के बीच में बाहर निकलना है धूप में, तो sunscreen लगानी बहुत ज के, vegetables, fruits, berries, nuts, seeds, herbs, whole grains, beans, milk, egg, ये सब शामिल करो, जो packaged खाना होता है, उसमें अक्सर ऐसे chemicals डले होते हैं, जो carcinogenic होते हैं, जिनसे cancer होने का risk बढ़ता है, लेकिन अक्सर ये चीज़े काफी time बाद ही पता चलती है, जैसे की bread वाले वीडियो में मैंने बताया था कि potassium bromide, एक ब bread बनाने वाली companies ने कहा कि अब से हम ये नहीं डालेंगे, लेकिन अभी तक जो आपने खाया, उसका क्या, तमिल नाडू और गोवा के बाद अब करनाटेका ने artificial food coloring पर बैन लगाया है, देखा गया कि कबाब में sunset yellow और कार्मो सीन coloring डाली जा रही थी, sunset yellow FCF एक ऐसा chemical है, जिस जैसे 2018 में styrene, myersine, benzophine को बैन किया गया, इसलिए safest option यही है कि packaged खाना मत खाओ, natural खाना खाओ, fresh खाना खाओ, और local खाओ, physical activity, active lifestyle रखना काफी जरूरी है, regular exercise करते रहो जिसमें stretching, cardio और strength training, तीनों तरीके की exercise होनी चाहिए, stretching बड़ा obvious है जिसमें आप muscles को stretch करते हो, cardio वो exercise जैसे environmental exposure का एक angle, air pollution और कई सारे pesticides जिनका इस्तिमाल किया जाता है, जो carcinogens होते हैं, आपके working environment में कहीं benzene, asbestos, vinyl chloride, arsenic, इनका तो इस्तिमाल नहीं किया जा रहा है, क्योंकि international agency for research on cancer के according, यह सारे के सारे human carcinogens की category में आते हैं, pesticides और fertilizers के exposure से cancer हो सकता है, air pollution तो आपके हाथ में नहीं है लेकिन अपना exposure जितना हो सके उतना कम करना चाहिए, फिर आता है दोस्तो एक बहुत बड़ा factor, जो developing countries में especially 20-25% cancer cases के पीछे responsible है, और यह कारण है viruses, सही सुना आपने, अलग-अलग प्रकार के viruses भी cancer का कारण बन सकते हैं, जैसे कि hepatitis B का virus, hepatitis C का virus, HIV virus, human herpes virus, human T lymphotrophic virus, मेरकल सेल पॉलियोमा वाइरस, HPV virus, इन से बचने का एक बड़ा simple solution है, जो vaccines डॉक्टर के द्वारा recommend की जाती है, उन्हें लेना जरूरी है, hepatitis B की vaccine लगवाईए, hepatitis C की vaccine लगवाईए, अकसर ये vaccines बचपन में ही लग जाती हैं लोगों को, लेकिन HPV एक नई vaccine आई है, HPV virus से protect करने के लिए ये लगवानी जरूरी है, तो इन सब बातों का ध्यान रखेंगे दोस्तों, अगर आप इन points का ध्यान रखेंगे, तो आपका और आपकी family का cancer risk बहुत हद तक कम हो जाएगा, दूसरा blood cancer के मरीजों को बचाने का तरीका तो मैंने आपको बताया, आज ही जाके DKMS में register कीजिए, इसका link description में मिल जाएगा, ऐसा करने से आप लाखो blood cancer के मरीजों को जीने की उमीद दे सकते हैं, September का महीना blood cancer awareness month भी होता है, यही कारण कि मैंने वीडियो September में बनाया, और अब अगर आप जानना चाहते हैं, जो लोग सबसे ज्यादा लंबी उमर जीते हैं इसकते हैं बहती हैंग, और आप मीद Two-n